Hello students, today we are going to start with worksheet number 6 of unit 5. So in this worksheet we will learn how we can compare the decimal numbers. तो जैसे हम whole numbers को compare करते थे, in the similar way we will compare the decimal numbers. तो बेटा हमें मालूम है कि जो decimal numbers हैं, वो उसमें 2 parts होते हैं, एक whole part और एक decimal part है न, whole number part और decimal part. तो जब भी आप decimal numbers को compare करेंगे, हमेशा सबसे पहले जो आप compare करेंगे, वो whole part को compare करेंगे. जैसे यहाँ पर first example दिखाया है, 43.8 and 3.89, तो हमें whole part से ही पता चल रहा है, 43 है और यहाँ पर 3 है, तो सबसे पहले आप whole part को देखेंगे. अब जैसे second example में है कि whole part same दिया है, यहाँ पर 81.83 है और यहाँ पर 81.792 है, तो यहाँ पर 81 और 81 whole part same है, इसका मतलब हम decimal part में जाएंगे. तो हमने देखा decimal part में पहला place हमने देखा, 10th place यहाँ पर है 8 और यहाँ पर है 7, तो यहाँ पर अब 10th place पर जाकर comparison हो गया, तो आप क्या है कि जो आपका next example है, इसमें whole part 66 है और उसके बाद 10th place भी same है 7, यहाँ पर भी 10th place है 7, तो हम 100th place पर जाएंगे ठीक है, इसी तरह से अगर आपकी जो दो number है decimal numbers उसमें whole part से मैं देखे 13 है, यहाँ पर भी 13 है ठीक है, फिर 10th place पर यहाँ 8 है, यहाँ पर भी 10th place पर 8 है, फिर आप देखेंगे 100th place पर इधर 0 है और right hand side पर भी 0 है, तो हम कौन से place पर जाके comparison कर रहे है, 1000th place पर जाके last में, तो this is the way we compare the decimal numbers, so now worksheet number 6, तो जैसे मैं आपको worksheet number 5 में already आपको बताया है बेटा कि जब भी आपको compare करना होगा numbers को, convert them into the like decimals, यहाँ worksheet number 5 में हमने like decimals में convert करना सीखा है कि कोई भी decimal numbers के जो pair है, कितने भी decimal numbers है, उनको आप like decimals में convert कर सकते हैं, तो हमने आपको purpose बताया था कि हम like decimals में क्यों convert करते हैं, we convert it in like decimal to compare or to add or to subtract, क्योंकि हम addition, subtraction जो अगली unit में करेंगे, तो आप like decimals को ही add or subtract कर सकते हैं, और आप like decimals को ही compare करेंगे यहाँ पर, तो जैसे आप देख सकते हैं, first में 0.37 and 0.47, तो यहाँ पर whole part दोनों में क्या है, 0 है, तो 10th part पर हम गए, decimal part में गए है, तो decimal part में जो पहला place है, वो 3 है, यहाँ पर 4 है, तो आप भी know कि this one is greater, now the next is 182.6 and here is 181.32, तो हमें whole part से ही पता चल गया, 182 है, यहाँ पर 181 है, तो that means this is greater 1, हमें अभी decimal part पर जाने की जुरत पढ़ी ही नहीं है, अब आप देखिए, 0, whole part 0 है, यहाँ पर भी whole part 0 है, लेकिन अब अगर decimal part में हम अगर जा रहे हैं यहाँ पर, तो आप 10th place से देखिए, यहाँ पर 9 है और यहाँ पर 1 है, और अगर हम इसको like decimal में भी convert करें, तो it is 90, तो आप देख सकते हैं, कि 0.90 बड़ा होगा, यह 0.10 बड़ा होगा, तो it is 0.9, यहाँ पर क्या है, 9 और यहाँ पर है 6, तो it is greater, 126.60, and 126.6, अगर हम इसे like decimal में convert करें, तो यह same numbers है, and this is how we compare it, तो इसके 5 parts मैंने आपको solve करके दिये हैं, आपको, अब आप इसके remaining 5 parts कुछ सुल्व करेंगे, ओकी, now in question number 2, arrange in ascending order, so first one is, first question of ascending order is, 6.035, 6.53, 6.005, and 6.359, okay, तो बिटा, अभी हम इन numbers को हमें compare करना है, कि कौन सा सबसे छोटा है, वो सबसे पहले आएगा, फिर उससे बड़ा वाला उसके बाद आएगा, फिर उससे भी बड़ा उसके बाद आएगा, तो इसमें हम क्या करेंगे, पहले इनको, अब आप देख रहे हैं, decimal part में कि सबका जो whole part है, वो 6 है, यहाँ पर भी 6 है, यहाँ पर भी 6 है, है ना, तो हमें whole part से तो नहीं बता चल रहा है, इसके बाद हम 10th place पर गए, तो यहाँ पर क्या है, 0, 5, 0, 3, तो यह जो 2 हैं, यह वाला नंबर और यह नंबर, यह सबसे पहले आएगा, अब इन दोनों में comparison करेंगे, सबसे पहले आएगा, 6.005 और फिर आएगा, 6.035 और इसके बाद यह जो 3, 10th place पर यहाँ 3 है, यहाँ 10th place पर 5 है, तो यह वाला नंबर, 6.359 और 6.530 और लास्त है, अब इन दो जो 2 है, 19.071, 19.170 और 19.701 और 19.017, तो अब आप देखेंगे, सबका जो whole part है, वो 19, 19, 19, 19 है ना, और सबके decimal parts में 3, 3 places है, तो ये already like decimals में है, तो now अब आप देखेंगे, whole part से तो हम comparison करेंगे नहीं, तो हम 10th place पे देखेंगे, यहाँ 0 है, यहाँ 1 है, यहाँ 7 है, और यहाँ 0 है, तो जो ये 2 0 वाले हैं, ये number और ये वाला number, ये दोनों पहले आएंगे, अब इन दोनों में आप देखेंगे, सबसे पहले कौन सा आएगा, तो ये है 19.071, ये है 19.017, तो आप, it is very clear here, 19.017, then 19.071, then अब ये 2 number बच्चे हैं, ये वाला और ये वाला number, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं, कि 19.170 है, it will come first, 19.170, और last में आगया, 19.701, so 2 parts have solved and remaining 2 parts you will do yourself, now question number 3, arrange in descending order, तो all the decimal numbers, you have to arrange all these decimal numbers in the descending order, and we know descending order में सबसे पहले, greatest decimal number आएगा, और last में, smallest, decimal number, so let us start with first part, third question का अगर हम ये part solve करते हैं, तो ये part में है आपका 218.81, then 281.82, then 281.81, and then 218.9, okay, तो when we solve it, तो देखिए ये जो आपके decimal numbers given है, यहाँ पर आप देखेंगे यहाँ पर पहले में two decimal parts हैं, दूसरे में भी two decimal, तीसरे में भी, यहाँ पर एक है, तो हम यहाँ पर we'll put one zero, तो यह अब सारे क्या बन गए हैं, like decimals, okay, अब हम देखेंगे जो whole part है, देखिए यह और 281 वाले whole part में यह दो numbers हैं, तो यह दो numbers में से कोई एक number सबसे पहले आएगा, क्योंकि 218 से बड़ा है 281, तो descending order में सबसे पहले बड़ा number लिखते हैं, तो 281.82 और 281.81, तो it is very clear here, 281.82 is greatest number, और उसके बाद आएगा 281.81, अब हमारे पास यह दो numbers बचते हैं, 218.90 and 218.81, तो यहाँ पर भी अभी यह बहुत clear है कि 218.90 पहले आएगा, and then 218.81, तो in this way, we'll solve A part, now we'll solve C part, okay, C part में है 30.03, 30.031, then 30.301 and then 30.3, तो बेटा, अगर हम इसके सारे चारो decimal numbers को देखें, तो सब का whole part 30, 30, 30, 30 और 30, तो whole part से तो हमें, यहाँ पर कोई comparison हो नहीं रहा है, अगर हम इसका decimal part देखें, तो जो सबसे जादा decimal parts जो हैं, वो इन दो numbers में हैं, बीच वाले दो numbers में, 3 decimal parts हैं, तो आप पहले और last वाले के भी 3 decimal parts करेंगे, इन दो numbers में से, descending order के लिए बड़े number हमें चाहिए, तो इन दोनों में से पहला number आएगा, यहाँ पर है 30.301, और यहाँ पर है 30.300, तो यह बड़ा clear है, 30.301 पहले आएगा, and 30.300 उसके बाद आएगा, है न, और अब यह दो numbers बचे हैं, तो अब हमें 10th place पे तो 00 है दोनों के यहाँ पर, अब हम जाएगे 100th place पर यहाँ क्या है, 3, यहाँ पर भी 3 है, तो अब हमें last place से, 1000th place से पता चल रहा है कि, 30.031, तो यहाँ पर आएगा 30.031 बड़ा है, और 30.030 सबसे छोटा है, in this way, two parts I have solved and remaining two parts you will solve yourself, so in this way, my dear students, you will complete worksheet number 6 of unit 5 in your Mathsphere Notebook.